दोस्तों कंटिनु करते हुए है फ्लैक्षिप डिवाइस का कमपारीजन अभी बात करेंगे आईक्यू सेवन लिजेंट का जो की उतना ही पावरफूल है जितना की यह माई 11x प्रो यह कोई भी फ्लैक्षिप डिवाइस आज के डेट में 2021 में लॉंच हुआ है तो देख लेंगे इसका पूरा डीटेल स्पेक्षिट और क्या यह बेटर है एमाई 11x से और नॉट प्राइस दोनों का सेम है 40,000 में मिलता है आपको डिस्काउंट मिला के 36,000 तक मिल जाते हैं दोनों ही स्नैप ड्रगॉन ट्रिपल एट प्रोसेटर के साथ ही आते हैं और 5G बैंड साइद मोस्ट सपोर्टेड इसी पर्टिक्लर हैंसेट में 11 बैंड स सपोर्ट देता है और साथ की साथ 66 वाट का फ्लाइस चार्ज डबल दन 11 एक्स प्रो 120 हर्ट का डिस्प्ले आपको मिल जाता है सेम रहेगा बट टच सेंप्लिंग रेट थोड़ा कम कर दिया है 300 हर्ट का दिया है और बैक कैमरा 48 मेगापिक्सल जहां पे 108 मेगापिक्सल उस है जो की 11x प्रो बाजी मारता हुआ बट ओएस देखे उस एडवांटेज को डिस एडवांटेंज में बदल देता है एक्यू से लिजेंट पतलब आप समझ सकते हैं इस भी है वाइस पीए दो स्टेबिलिटी वीडियो और फोटो में बहुत ही तगड़ा होने वाला है कुलिंग दोनों फोन में अच्छा दिया हुआ है उसमें कोई प्रॉब्लेम होने वाला नहीं है बाकी आगे बढ़ते हुए आप देख सकते हैं LPDDR5 और EFS 3.1 दोनों ही फोन में परफोमेंस में पीछे कोई भी नहीं है दोनों ही सेम एक्को आली परफोमेंस है आप अगर 22 स्कॉर में एक दो आगे पीछे होगा भी वह फरक नहीं बाड़ता रियल लाइफ में वह बस टैम्पूररी होता है रजल्स तोनों ही सिम ड्यूल सेंफाइब ड्यूल 5G सपोर्ट एक साथ चलता है बड़ा बढ़ बढ़िया है और जो नॉर्मल हाई ब्राइट नेस एट ह का 11X PRO में सेम बैट मतलब डिस्प्ले में पर्फोर्मेंस में दोनों ही एकदम टकर का है आगे बाजी मरता हुआ आपको चार्जिंग स्पीड में मिल जाते हैं बैटरी कैपसिटी भी दोनों का से में अल्मोंस से में बोल सकते हैं एक हंड्रेड इमेज का डिफरेंस आएग जल्दी जल्दी चार्ज हो जाए और डिस्चार्ज हो जाए कोई दिक्कत नहीं है एक घंटा पहले पर फिर से आप 20-25 मिलिट में अगर फुल चार्ज करके पूरा दिन चला सकते हैं तो तो बेटर है और गेमिंग एक्स्पीरेंस दोनों में बढ़िया होने वह दिस्प्ल पड़ेगा गेमर है तो आपके लिए यह चीज़ बहुत ही बड़ी आनों का फिल देने वाला है डूएल स्टीजियो स्पीकर दोनों में ही है कोई भी प्रावलम नहीं हो उस पड़कर जाओ पर और सारे कनेक्टिविटी बात करें वाइफाइश से लेके आपका सबकुछ लेटेस्ट प्रोसेजर आपको मिल जाते हैं इधर एक और एक अड़ाइज मिल जाएगा आपको कि हमेशा अपना रैम को एक्स्टेंड कर लेता है रॉम के थ्रू 3GB एक्स्ट्र आपको रहे मिल जाएगा आपकर 8GB खरीद रहे तो आपका रैम 11GB हो जाएगा तो वह भी आपको बहुत ज्यादा परफॉर्मेंस बूस्ट में हेल्प करेगा अभी कैमरा आप देख लीजिए इसका कैमरा स्टील कैमरा तो बहुत ही तगड़ा है बहुत ही प्रोफेशनल दरीका फोटो जेते हैं उसके साथ साथ आपको एक 13MP का टू एक्स ऑप्टिकल जू है कंपनी ने तो कैमरा में पीछे कोई भी कमी नहीं छोड़ा है कंपनी तो आप देख सकते हैं वाई एसन येस का कंबिनीशन हमें साथ डेडली होता है तो यह चीज़ अच्छी तरह से इस पर्टिकल स्मार्टफोन में अप्टिमाइजड है और यह जो पिक्सल से अल्टर इस डीमेजिंग यह भी आपका जो अप्टिकल जूम है उसमें बहुत ही हल्प करता है तो पुरा एजडी फोटो लेता है आपको जूम करने के बाद भी तो जूम करने के बाद आपको कभी नहीं लगएगा कि आप फोटो खराब आ चुका है बढ़िया है और वीडियो बहुत सारे प्रीडिफाइन मोड दिया गया था इधर आपको प्रो मोड देते हैं वीडियो में जो आप अपने तरह से कस्टमाइज करो कैसे चाहिए आपको और नाइट मोड भी बहुत अच्छा काम किया एक कंपनी ने तो नाइट में बहुत ही बढ़िया कलर्स एक्यू इस दे दिया एक्स्टेंड रैम फिचर्स दे दिया चार्जिंग स्पीड को आगे लेके चलाई है स्क्रीन साइज तो अलमोस्ट दोनों का ही से में आपको इसमें कोई डिफरेंस मिलने वाला है नहीं आप देख सकते हैं कि अपर्चर भी देखिए 1.79 2.46 2.2 फ्रंट में 16 से 2.0 जो की अपर्चरी बहुत तकड़ा दिया है कि क्लारेटी उसमें बहुत इन्हेंस हो जाता है और 4K आपको 60fps तक आप रेकॉर्ड कर पाएंगे तो NFC का सपोर्ड भी दिया हुआ है इंडिस्प्ले फिंगर्स में स्कैनर जो कि नहीं मिलता है आपको 11x प्रो में यह भ बाकी दोनों ही एज-टो-एज फोन है अभी आपको देखना है ब्रैंड प्रिफरेंस आपको अगर एमई है तो आप एमई चूज कर सकते हैं तीन चर्शी में कंप्रोमाइज करके अगर आप IQ लेना चाहते हैं क्योंकि यह भीवो का ही एक सेपरेट ब्रैंड अबोल सकते ह जो कम दाम में फ्लैक्षिप हैंड से लाने के कोशिश करना है बट अभी तब सारे फीवो का सर्विस सेंटर अवेलेबल नहीं है आईक्यू के लिए से 1015 आईक्यू का सर्विस सेंटर अवेलेबल है अक्रोस इंडिया तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है आपको अग मिलते हैं नेक्स रेक्मेंडेशन वीडियो में तब तक के लिए सुक्रिया आप